नमस्कार, मैं Vishnu Shankar TV nine Bharatvarsh digital के मंच से। भारत को चीन की दुखती रग का पता चल गया है। तेरह अक्टूबर को चीन के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता झाओ लीजियान ने बीजिंग में एक प्रेस ब्रीफिंग में बताया कि भारत द्वारा चीन के साथ लगने वाली सीमाओं पर इंफ्रास्ट्रक्चर विकास और फौज की तनातनी ही चीन की टेंशन का सबसे बड़ा कारण है। झाओ ने यह भी कहा कि चीन विवादित सीमा के करीब भारत द्वारा सैनिक इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के खिलाफ है। झाओ ने आगे फरमाया कि चीन चाहता है कि भारत दोनों देशों के बीच बनी सहमतियों का निष्ठा से पालन करे और ऐसी कोई हरकत न करे जिससे स्थिति और ख़राब हो जाए। झाओ ने भारत को सीमा पर शांति बनाए रखने के लिए निश्चित कदम उठाने की सलाह भी दी। कमाल की बात है ना कि चीन कह रहा है कि भारत को उसकी सीमा के करीब सड़कें, पुल, रनवे, हवाई अड्डे, संचार केंद्र और सैनिकों के रहने के स्थान नहीं बनाने चाहिए, भले ही वो खुद ऐसे सारे काम कई दशकों से कर रहा है। भारत और चीन के बीच सीमा करीब साढ़े तीन हज़ार किलोमीटर लंबी है और अभी तक हमारा यह पड़ोसी यहाँ अपनी मनमर्जी करता था। अक्सर चीन इसकी अच्छी मिसाल है। आज़ादी के कुछ सालों के भीतर ही चीन ने धीरे धीरे पूरे इलाके को हड़प लिया और उन्नीस सौ बासठ की जंग के बाद यहाँ अपना नियंत्रण और मजबूत कर लिया। लद्दाख से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक सीमा विवादों का फायदा उठाकर चीन की सेना बार बार भारत में घुसपैठ करती रही है। सीमा पर अपनी स्थिति मजबूत करने के लिए चीन की सरकार 1950 के दशक से लगातार इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत करती रही है। इनमें एलएसी के करीब रेल, रोड और एयरपोर्ट का इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करना शामिल है। शिनजियांग प्रांत से तिब्बत को जोड़ने वाला चीन का G two one nine national highway LAC के लगभग समानांतर लद्दाख से लेकर हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड की सीमा को कवर करता है। जंग की हालत में सेना की तैनाती में इस हाईवे की भूमिका कितनी अहम होगी, ये आप अच्छे से समझ सकते हैं। ऐसे ही सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश के इलाकों के करीब चीन ने रोड के साथ रेल नेटवर्क तैयार किया है। तिब्बत में Shigatse Yandong railway, Lhasa Nyingchi railway, Medog Jayu road का जाल बिछाया है। ध्यान देने वाली बात यह है कि चीन के इन रोड और रेल नेटवर्क में चीन की आर्मी के एयरफील्ड्स भी शामिल हैं। तिब्बत में होतान, गारी गुंसा, शिगात्से, लासा गोंगर, निंगची मेनलिंग जैसे पांच ऐसे एयरपोर्ट हैं जिनका सैनिक और नागरिक दोनों ही तरह से इस्तेमाल किया जा रहा है। गौरतलब है कि भारत ने कभी भी चीन के इस इंफ्रास्ट्रक्चर विकास पर आपत्ति नहीं की। एलएसी के साथ लगे सीमांत इलाकों में इंफ्रास्ट्रक्चर विकास के काम में भी भारत ने पिछले पाँच से छः सालों में ही तेजी दिखाई है, जब चीन की नीयत पर भारत को शक हुआ। फिर इसी साल अप्रैल मई महीने में पूर्वी लद्दाख में चीन की घुसपैठ से चीन का इरादा साफ हो गया। सीमाओं पर चीन का मुकाबला करने के लिए भारत ने पिछले कुछ सालों में लद्दाख से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करना शुरू किया। 2006 में भारत सरकार ने बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन को 2012 तक सीमा से सटे इलाकों में 3,324 किलोमीटर लंबी इकसठ सड़कें तैयार करने को कहा। हालांकि 2015 के मार्च महीने तक सिर्फ 625 किलोमीटर सड़कें तैयार हो सकीं।
मार्च 2018 तक यह आंकड़ा नौ सौ इक्यासी किलोमीटर तक पहुंचा, लेकिन पिछले दो सालों में काम में तेजी आई और भारत ने मार्च 2020 तक दो हज़ार चार सौ छियासी किलोमीटर रोड तैयार कर ली। सीमा से जुड़े इलाकों में सेना को जल्द मोर्चे पर तैनात किया जा सके, इसके लिए चौवालीस पुल भी तैयार कर लिए गए हैं। चीन की हर चाल का मुकाबला करने के लिए भारत के पास अब इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार है और तोपों और मिसाइलों के साथ करीब पचास हजार भारतीय सैनिक चीन की सेना का सामना करने के लिए लद्दाख में तैनात हैं। यही वजह है कि चीन अब परेशान हो रहा है। चीन ने 2017 के डोकलाम विवाद के बाद सीमा पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर विकास किया है, उसका मकसद अपनी वायु शक्ति को मजबूत करना है, ताकि भारत के साथ लगने वाली पूरी सीमा पर वह अपनी धमक जारी रख सके और भारत की सैनिक तैयारी में किसी कमजोरी का फायदा उठा सके। जानकार मानते हैं कि इस बार भारत के साथ सीमा पर चीन की तनातनी पिछले सभी वाकयों से अलग है और उसका इरादा भारत को अपनी सैन्य शक्ति से डराने का है। चीन ने ऐसी रणनीति साउथ चाइना सी में भी अपनाई है, जहां उसने स्थायी रक्षा इंफ्रास्ट्रक्चर बना रखा है और इलाके के अन्य देशों को अपनी शक्ति दिखाकर डराने की कोशिश करता रहता है। चीन का इरादा अपने प्रतिद्वंदियों को यह संदेश देने का है कि अगर वो उसे अपनी मनमानी नहीं करने देंगे तो ये फैसला महंगा पड़ेगा। ध्यान देने वाली बात यह है कि साउथ और ईस्ट चाइना सी से सटे देशों और भारत के साथ चल रहे तनाव के बीच चीन के राष्ट्रपति xi jinping ने बुधवार को गुआंगडोंग प्रांत का दौरा किया, एक मिलिट्री बेस पर पहुंचे, सुरक्षा बलों की तैयारियों का जायजा लिया और सेना के मरीन सैनिकों को युद्ध के लिए तैयार रहने को कहा। शी ने सैनिकों से कहा कि वो एक साथ कई मोर्चों पर मुकाबला करने और सभी मौसम और इलाकों में जंग लड़ने के लिए तैयार रहें। चीनी राष्ट्रपति ने कहा कि देश के इलाके, संप्रभुता, समुद्री हितों और विदेशों में चीनी हितों की रक्षा की जिम्मेदारी मरीन सैनिकों के कंधे पर है। चीनी राष्ट्रपति की जुबान पर किसी देश का नाम तो नहीं आया, लेकिन माना जा रहा है कि उनका इशारा अमेरिका की तरफ था, लेकिन भारत उनके जहन में बहुत दूर होगा ऐसा नहीं माना जा सकता। चीन की नीयत देकर भारत अपना रक्षा इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत करता रहेगा, अब इसमें कोई शक नहीं है। विशेषज्ञों का विचार है कि जब सीमा के दोनों तरफ सैनिक और बंदूकें, तोपें, टैंक और गोला बारूद जमा होंगे तो इससे तनाव की स्थिति के काबू से बाहर चले जाने की आशंका बहुत बढ़ जाती है। Soch Smajhkar मैं आज यहीं तक, इस उम्मीद के साथ कि आप आगे भी हमारे साथ बने रहेंगे। आज हमारे साथ जुड़ने के लिए आपको धन्यवाद।